हीन भावना का शिकार ना बने। आज की कहानी। एक बार की बात है, जंगल में एक बारहसिंगा रहता था। उसको अपने खूबसूरत सींगों पर बहुत ही गर्व था। जब भी वह तालाब में पानी पीते हुए अपनी परछाई को देखता तो सोचता, मेरी सींग कितने खूबसूरत है, लेकिन मेरी टांगें कितनी पतली और भद्दी हैं। वह सोचता कि काश उसकी टांगें भी खूबसूरत होती तो वह बहुत खूबसूरत दिखता। इस प्रकार वह अपनी टांगों को लेकर बहुत हीन भावना से घिरा रहता था। एक दिन उस जंगल में कुछ शिकारी शिकार पर आए। उन्होंने जब खूबसूरत सींगों वाले बारहसिंगा को देखा तो वे उसका शिकार करने के लिए उसके पीछे दौड़े। बारहसिंगा बहुत तेज दौड़ा और शिकारियों से काफ़ी दूर निकल गया। भागते हुए वह पेड़ों के नीचे से गुजर रहा था, तभी अचानक बारहसिंगा के सींग एक पेड़ की शाखा में अटक गए। बारहसिंगा अपने सींग छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रहा था, लेकिन सींग नहीं निकाल पा रहा था। इधर शिकारी लगातार निकट आते जा रहे थे। खूब कोशिश करने के बाद बड़ी मुश्किल से उसने अपने सींग छुड़ाए और वहां से जान बचाकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचा। अब बारहसिंगा सोचने लगा, मैं भी कितना बड़ा मूर्ख हूँ। जिन सींगों की खूबसूरती पर मैं इतना इतराता था, वह आज उन्हीं की वजह से मैं भारी संकट में फंस गया और जिन टांगों को मैं भद्दी कहकर कोसता था, उन्हीं की वजह से आज मेरी जान बची। दोस्तों, इस दुनिया में कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता है, हर किसी में कुछ ना कुछ कमी ज़रूर है, लेकिन हमको इस कमी को लेकर हीन भावना का शिकार नहीं होना है। आप जैसे भी हैं सर्वश्रेष्ठ हैं। खुद से प्यार करें, यकीन मानिए यह कमी भी आपकी मजबूती बन जाएगी।